दोस्तों आज सैटरडे है और मैं आज कहीं नहीं गया। तो क्यों नहीं गया? क्योंकि मैं आपको एक सीरीज़ बना के दिखा रहा हूँ कि जब मुझे डायबिटीज़ नहीं था तब मैं क्या करता था, क्या खाता था। तो यूजुअली चार साल पहले, पाँच साल पहले मैं कोई भी एक्सरसाइज नहीं करता था, कहीं पे भी नहीं जाता था और इसलिए आज कहीं नहीं गया, कोई एक्सरसाइज नहीं किया। हालांकि मैंने अपना लाइफस्टाइल पूरा चेंज कर लिया है। आपने देखा होगा बहुत सारे वीडियोस में मैं रोज़ साइकिलिंग करता हूँ, सैटरडे संडे को भी साइकिलिंग करने जाता हूँ, लेकिन आज नहीं गया। बस आप लोग को ये दिखाना चाहता था कि मैं डायबिटीज़ होने के पहले बिल्कुल सीडेंटरी लाइफ जीता था और कुछ भी नहीं करता था और क्या खाता था वो दिखाता हूँ। तो आज मैंने कोई एक्सरसाइज नहीं करी, बाहर भी नहीं गया और क्या नाश्ते में करूँगा वो आपको दिखाऊँगा। और अभी देखिए मेरा बेटा क्या कर रहा है, ये देखिए। Say hello, how are you?
Hello.
Fine, what are you doing? बताओ आप क्या कर रहे हो? ये देखो क्या कर रहे हो आप, बताओ। ये देखो, ये क्या बोलते हैं इसको?
Legos.
लीगोस। क्या कर रहे हो लीगो से?
You call the blocks.
हाँ, ब्लॉक्स। हाँ, तो क्या बना रहे हो आप, दिखाओ।
Dragon.
ये देखो, ये देखो आप, आ, मेरा बेटा लेगो से खेल रहा है, ड्रैगन बना रहा है। तो आज सैटरडे और संडे दो दिन मैं अपने बेटे के साथ खेलूँगा, टाइम स्पेंड करूँगा, क्योंकि बाकी दिन हाँ हाँ एक्सरसाइज भी करेंगे, कर लेंगे थोड़ा बहुत।
और एक्सरसाइज भी करेंगे।
तो बेटे को भी एक्सरसाइज करना अच्छा लगता है, थोड़ा बहुत कर लेंगे, लेकिन डायबिटीज़ होने के पहले बिल्कुल नहीं करता था। तो आप देखिए क्या एकदम खेल रहा है एकदम मेरा बेटा। बताओ क्या क्या बना रहे हो, दिखाओ।
ड्रैगन।
हाँ, और
और कुछ नहीं। I only make one thing. I'm not making so much. Then I get too tired.
okay, show show it how it is looking. हाँ, ये क्या बना है, कौन सा ड्रैगन?
Dragon. Black one.
अच्छा, enjoying?
Just give me a second. I'm making his head.
Okay, show how you are making the hand. तो अभी आज बेटे के साथ टाइम थोड़ा स्पेंड करेंगे, क्योंकि ज़्यादातर समय मुझे टाइम नहीं मिलता है, तो लेकिन मुझे अभी लगता है कि बेटे के साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करना चाहिए। और मैं भी काफ़ी मिस करता हूँ, ये भी मुझे काफ़ी मिस करता है, क्योंकि बहुत बिज़ी हो गया था बीच में। तो ये एक सीरीज़ बहुत जल्दी ख़त्म होने वाला है, दो तीन दिन और चलेगा मुश्किल से। इस सीरीज़ को मैं यहाँ पे ख़त्म करूँगा दो तीन दिन बाद, और उसके बाद आप लोग को एक नया सीरीज़ में आप लोग को दिखाऊंगा कि मैं डायबिटीज़ रिवर्सल के दौरान क्या खाता था। तो प्लीज़ इस चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल बटन को भी ज़रूर दबा दीजिए, क्योंकि इस चैनल में इस तरह के ब्लॉग्स आपको मिलते रहेंगे। और आप लोग को दिखाऊंगा कि मैं डायबिटीज़ रिवर्सल के दौरान क्या खाता था, कैसे मैंने अपना डायबिटीज़ रिवर्स किया, क्या-क्या चैलेंजेस मुझे आए, तो बने रहे मेरे साथ और इस वीडियो को पूरा देखिए। अभी मैं दिखाता हूँ कि मैं नाश्ते में क्या करता था डायबिटीज़ होने के पहले। तो दोस्तों मेरा नाश्ता तैयार है, ये देख लीजिए गर्मा गर्म पूरी, ये गर्मा गर्म पूरी है, ये देखो, हा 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 हा, मज़ा आ गया। और ये आलू के सब्जी, ये आलू के सब्जी, और इसके बाद ये पालक पनीर, और ये देखो क्या है, ये छोले, ये देख लो छोले, और मेरे पास दूध वाली चाय, हा हा हा, मज़ा आ गया। मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ कि यूजुअली मैं क्या खाता था जब मुझे डायबिटीज़ नहीं था। ये पूरी खा रहा हूँ, देखो ये चार मैंने अभी आपको दिखाने के लिए लिया है, वैसे तीन चार और खा लेता हूँ। और ये आलू की सब्ज़ी है, बहुत बढ़िया, आलू की सब्ज़ी और पूरी खाने में तो मज़ा आ जाता है, बहुत ही बढ़िया। और यूजुअली मैं सैटरडे को पूरी खाता था या संडे को खाता था, और फिर अगले दिन पराठे, कुछ ब्रेड वगैरह, पोहा, दलिया, उपमा, बस रोज़ यही कुछ ना कुछ चलता रहता था। इसमें मैदा है और तला हुआ है, एकदम डीप फ्राइड। और फ्राई भी किससे करते हैं? सोयाबीन तेल से। सोयाबीन तेल जो रिफाइंड ऑयल होता है, वेजिटेबल ऑयल होता है, वो सबसे ख़राब तेल होता है आपके हार्ट के लिए। और ये जो मैदा खा रहे हैं, ये रिफाइंड फ्लोर है, रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट है, सिंपल कार्बोहाइड्रेट है, इसी से आपको डायबिटीज़ होती है। हालांकि एक दिन में डायबिटीज़ नहीं होती है किसी को, लेकिन जब आप लगातार यही चीज़ खाते रहेंगे तो आज नहीं तो कल आपको भी डायबिटीज़ होगा। और यही चीज़ मैं नाश्ते में करता था, लगातार यही सब खाता था, कभी ध्यान ही नहीं दिया। ध्यान इसलिए नहीं दिया क्योंकि लाइफ बड़ी सैड चल रही थी, खाने में बहुत टेस्टी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, बहुत ही टेस्टी है, तो सबको अच्छा लगता है। शायद आप लोग भी पूरी खाते होंगे, आप लोग मेरे से रिलेट कर पा रहे होंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। और हम लोग को लगता है कि हम बहुत हेल्दी खा रहे हैं। देखिए हेल्दी तो है ये, नो डाउट, ये पालक पनीर है, हेल्दी चीज़ है, ये जो छोले है ये भी हेल्दी है, ये जो आलू है ये भी हेल्दी है। लेकिन प्रॉब्लम क्या हो जाती है कि अगर इस पूरे प्लेट की कार्बोहाइड्रेट गिनती करूं तो बहुत ज़्यादा है। आप लोग को आज फिर एक और टास्क दे रहा हूँ, आप लोग मुझे बताइए इस पूरे प्लेट में कार्बोहाइड्रेट कितना है, टोटल कार्बोहाइड्रेट कितना होगा। एक पूरी, मैंने चार पूरी लिया है, तो टोटल चार पूरी में कितना कार्ब होगा। एक कटोरा आलू की सब्जी है, पूरा आलू ही है ये देखिए, और पालक पनीर और ये छोले। टोटल कार्बोहाइड्रेट कितना होगा इस प्लेट में आप लोग बताना। और ये तो सिर्फ नाश्ता दिखा रहा हूँ, पिक्चर तो अभी बाकी है मेरे दोस्त, क्योंकि लंच भी आएगा, डिनर भी आएगा, स्नैकिंग टाइम आएगा। तो पहले मैं छः सात बार तो खाता था, मतलब हर दो दो घंटे में स्नैकिंग करता था। कभी बिस्किट खा लिया, कभी नमकीन खा लिया, कभी मखाना खा लिया। सोचता था कि मखाना बहुत अच्छा है, तो इस तरह से कुछ ना कुछ खाता रहता था। और बिस्किट तो वाह हाँ हाँ क्या बिस्किट खाता था भाई साहब, एक एक पैकेट बिस्किट खा जाता था मैं एक बार में, एक एक पैकेट बिस्किट एक बार में। तो आप सोचिए कि कितना बिस्किट खाता था मैं, कई बार दो दो तीन तीन पैकेट एक दिन में खा जाता था। तो दोस्तों ये सीरीज़ बनाने का मेरा मकसद यही है ताकि मैं आप लोग को दिखा सकूं कि मुझे डायबिटीज़ होने के पहले क्या खाता था और आखिर क्यों हुआ। तो ये सारे चीज़ जो है यही जड़ है। अब डायबिटीज़ रिवर्स कैसे करेंगे? तो जड़ को ही ख़त्म करना, हम कहते हैं ना डायबिटीज़ को जड़ से कैसे ख़त्म करें। डायबिटीज़ को जड़ से आप दवाई से नहीं ख़त्म कर सकते, जिसकी वजह से हुआ है उसको ख़त्म करना पड़ेगा। तो ये डायबिटीज़ का जड़ है, इसको उखाड़ के फेंकना पड़ेगा। तो जो मैंने अपना डायबिटीज़ रिवर्सल जर्नी शुरू किया था जब, तो ये सारे चीज़ उखाड़ के फेंक दिया था, ये नहीं खाता था मैं बिल्कुल भी। अब सवाल ये आता है कि क्या खाता था फिर? हज़ारों चीज़ ऐसे हैं जो आप खा सकते हैं, और यही चीज़ मैं अगले सीरीज़ में आप लोग को दिखाऊंगा कि मैंने अपना डायबिटीज़ कैसे रिवर्स किया, मैं डायबिटीज़ रिवर्सल के दौरान क्या खाता था। तो इस चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन भी ज़रूर दबा दीजिए, नहीं तो बहुत अच्छा इन्फॉर्मेशन आप लोग मिस करेंगे। और ये चैनल जिसको डायबिटीज़ है उनके लिए नहीं है सिर्फ, ये चैनल उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि उनको कभी डायबिटीज़ ना हो। ठीक है, अगर आप ये चैनल को फॉलो करेंगे और मैं जो आपको बता रहा हूँ, जो इंस्ट्रक्शंस दे रहा हूँ, जो नॉलेज दे रहा हूँ, अगर आप उसको समझने की कोशिश करेंगे तो आपको ज़िंदगी में डायबिटीज़ कभी नहीं होगा और ना आपको कभी दवाई खाने की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसीलिए वीडियो को शेयर ज़रूर करिए, सभी लोगों से शेयर करिए, क्योंकि जब तक आप शेयर नहीं करेंगे लोगों को तो लोगों को समझ में नहीं आएगा कि आखिर उनको डायबिटीज़ क्यों होता है। डायबिटीज़ होता है एक्सेस कार्बोहाइड्रेट खाने से, और ये देखिए ये एक्सेस कार्बोहाइड्रेट है, तो अगर मैं ये एक पूरी खाता और बाकी सारे चीज़ खाता तो उतना प्रॉब्लम नहीं था, लेकिन मैंने चार पूरी अभी आपके सामने खाया और भी तीन और ले लूँगा। इनफैक्ट लेता था, मतलब अभी तो नहीं लूँगा, आपको तो ये दिखा रहा हूँ, लेकिन डायबिटीज़ होने के पहले कम से कम छः सात पूरी तो मैं खाता था। क्या आप लोग मेरे से रिलेट कर पा रहे हैं? क्या आप लोग भी ऐसे खाते हैं? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आप लोग का लाइफ कैसा है, क्या आप लोग भी यही सब खा रहे हैं क्या, या खाते आ रहे हैं और आपको भी डायबिटीज़ हुआ है और आपको समझ में नहीं आ रहा है। तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, अपना एक्सपीरियंस शेयर करना, आपने ये सारे चीज़ कितने दिन तक खाया, क्या अभी तक खा रहे हैं, क्या आपने ये सारे चीज़ छोड़ दिया। तो मैं आपका कमेंट का इंतज़ार करूंगा। वीडियो को ज़रूर शेयर करिए। ये ब्लॉग आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कर देना। मैं मिलूँगा आप लोगों से एक नए ब्लॉग के साथ। तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस ब्लॉग को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। तब तक मैं अभी थोड़ा सा अपना एंजॉय कर लेता हूँ, ठीक है।